है लो सेविल इंजिनियर्स अम अक्षे कामत एंड या कॉर्परेट ट्रेनर फ़र रिंफोर्स ट्रेनिंग इंसिट्टिट फॉर सिविल इंजिनियर्स आफ वेलकम यौल टुटिस लेक्षर इस लेक्षर में हम देखेंगे कि किस तरह से हमें बिकवर जो हम बना रहें इसका प्लाइनिंग किस तरह से करना है वी औ क्यों को किस तरह से समझना है किस तरह से करने में schedule करने हम इस लेक्षर में देखेंगे Safety जो फौर एक्जांपल इस में देखो यहां पे रूम है रूम है मिचिस फाइं मीटर यह पका फाइं मीटर और यहां पे आपको क्या करने अब जैसा आपको बुख्ष करनें क्या-kicky चीज या दर्खने हैं आपको देखो window करना पड़ेगा तो उसके लिए आप देखो यहां पर फिर्स्ट इस लेंट आफ दे वाल हमें फाइंड करना है अब लेंट वाल लेंट आफ देवाल कैसे फाइंड करेंगी मैं आपको एक रॉड़ आइडिया दूंगा देखो यहां पर अब इसको हम इस तरह से समझेंगे कर दे कि अब रूम का साइस क्या है अब वाला मेरा पांच मीतर होगा चो ईसको शानट अब मिरा बन जाएगा 5 मितर ठीक है अब हम परेंट इसका क्या करेंगा इसका परिमिटर को और मतलब जो आउटर उब डिस्तेंस कितना हो र hugely मुझे find करना है कैसे find करेंगे इसको कैसे find करेंगे पेरिमिटर देखो बहुत सिंपल है perimeter find करने का आपको बस थोड़ा logic लगाना है फर्स्ट हम इसमें दो वॉल लेंगे जैसे डिस वॉल और इस वॉल यह दो वॉल कॉम लेंगे देखो हमें जो distance पांच मिटर हे लाग। हो इसके आउटर से इसके ऑउटर दिया है पर मेरा जो यी वाल जा रहा है न कहां तक जा रहे यहांँ तक जा रहे पूराब पूरा से जा रहे पूरा पूरे स्थे जा रहें तो नई तो हम थोड़ा एक और दिमाग लगा सकती इसमें इसको इतना कॉंप्लेकेटटेड करने से अच्छे एक मिनिट सब्सक्राइब हटा दूगा मैं कि इसको फिर से एक एलेड कलर मिन लेंगे हम इसको लेंगे पूरा मांदो में इस तरह से ले रहा हूं चुलो अब ठीक है अब यह आपका पांच मिटर को हो गए यह जो डिश्टेंस आपका भी पांच मिटर हो गए यहां से यहां पर यहां से यहां पर पांच मिटर tweak आपको पांच मिटर का यहां से और यह पर यहां से यहां vibr हैं पूरे ट्रेंट टो परिमेटर कितना उन्जाएगा यह पांच और वी पश्चमक हो जाएगा कि फै早ट्ट वाला जो लेंजरक कुया है यहां तक 2 साथ मीटर है कहां से देखो यह जो साथ मीटर आपको दिख रहे ना यह साथ मीटर आपका यहां से यहां तक है यह साथ मीटर यहां से यहां तक है पर आपका जो वाल है इधर से और भी थोड़ा अंदर है यह रोज रेड लाइन इधर से और भी थोड़ा अंदर है तो इसको और 230 mm इस तरफ है मैं आपको roughly ले रहा हूं क्योंकि मालनो जो width of the beam है आपका 230 mm तो 230 230 कितना हो जाएगा जिरो पॉइंट में एक बर इसको manually करेंगे तो यहां पर लिख रहा हूं मैं आपको तो साथ मीटर तो अलड़ी है साथ प्लस 0.23 प्लस 0.23 जिसको manually करेंगे एक बर देखो time लेता है इन चीज़ों में इट विल टेक टाइम 7 प्लस 0.23 प्लस 0.23 तो 7.46 होगा 7.46 7.46 तो इस तरफ हो गए न अब मुझे दोनों तरफ करने यह वाला 7.46 और इधर भी 7.46 तो मैं जो टाइप 7.46 करूंगा प्लस 7.46 तो हो जाएगा 14.92 मीटर तो यूजिल हम क्या लिखते इसको में अगर परिमेटर कवरें तो पेरी मियुटर कितना हो जाएगा आप बताओ एक मिद्रि कि करें तो पेरिमीटर क्या हो जाएगा पांच शौट वाल का एक वहर दूसरा साल की प्रस इधर कितना नोज चाहेगा 7.4 ब zor गें 402 शूब सब्सक्राइण आग ड़्य है डोगत आपकें को चाहरे सबमस्छ ए 않कर बांच प्रस देना 7.46 24.92 मीटर क्योंकि सारे लेंथ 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 है न तो मीटर हो जाएगा तो यह हो जाएगा मेरा परिमीटर तो इस परिमीटर को हमने यहां पे आपको इसको निकाल दूंगा हर एक चीज को तो अब देखो 24.92 मेंने लिखा था हमें आंसर भी 24.92 मिलाए अभी हमें क्या मिल इस लेंथ आफ द वाल इस परिमीटर अब इसको हमें एरिया चाहिए ना एरिया के से मल्टिप्लाई करेंगे जो ब्रिक वर्क होता है मैं आपको होता है हाईट में जाएगा तो इस था ठीक जो आपको ब्रिक करो तो इसको में हांगा मिल जाएगा तो आभी हाइट कितना होगा इिृशली जीड होता होता है कितना होगा 2021 मालओ ऐसके करो एप । । । अब देखो यह तो हमने पूरे इसका बना दिया पूरे रूम का हमने एरिया फाइंड कर दिया अगर आप आर्किटेक्च्छल द्रॉइंग देखोगे आपको डिडेक्शन करने यहां पर विंडू आ रहे हैं मतलब यहां पर ब्रिक्वर की जरूरत नहीं है यहां पर विंड आपको ब्रिक्वर करने ज़रूत है मतलब आपको इतने चूंत्प में लिखका एक नंबर का विंडों का 1.2 और तूपोइंट-4 कितना नंबर को एक नंबर का है यहां लिन्ट्ट कि रेक्ष में नुपर के ओपर वह मैं आपको चै 만큼 आपको confusion हो रहा है तो मैं आपको समझा दूंगा पर हर एक detail में नहीं जाएंगे देखो जैसे मान लो आपने डेक्शन क्यों करने आप देखो अपने ब्रिक वर्क किया तो इतना यहां पर विंडो आ रहा है ना तो यहां पर ब्रिक वर्क नहीं लगा जो भी इसका लेंध हैंगे जैसे यहां पर भी देखो इतने एरिया में ब्रिक वर्क नहीं किया ना तो इसका जो भी लेंध और इसका जो भी हाइट होगा उसको हमें डिटक्शन करने यहां पर देखो यहां पर है तो दोर का भी मुझे डिटक्शन करना पड़ेगा और दोर के उपर इतने पो लेंट और जो लिंटल का ब्रेट्ट होगा उसको मल्टिप्लाई करेंगे तो इसका भी एरिया निकल के आएगा तो इसको भी डिडेक्शन करना पड़ेगा तो इस तरह से हमें हर एक चीज को हमें करना पड़ेगा अब वही चीज मैंने यहां पर किया है लिंटल अब दोर फ सारे का अगर आप जोड़ोगे तो मैरा एरिया आ रहे 25.98 mm square का मुझे एरिया इंतने डिटक्शन करने के बाद तो इरिया का वाल कितना था 74.76 और ये डिटेक्शन वाले एरिया कितना है 25.98 mm square तो बचेंगा कितना तो 74.76 74.76 मैनस ये डिटक्शन वाला एरिया 25.98 तो 48.77 78 mm square मेरा area of the brick work that has to be done तो deduction वाला मैंने यहां पर लिखा है आप एक बार इसका screenshot निकाल के आप इसको देख सकते तो इस तरह से आप manually करो तो मेरा answer आएगा 25.98 यहां पर लिखा है मैंने और यहीं मेरा 74 इसको deduction करेंगे तो 48.78 यहां पर बस मेरा brick work चलेगा अब इस तरह से हम क्या करेंगे फिर हम manually का one by one हम calculation करेंगे फिर वाल्यूम आफ मैसेंडरी वाल तो इस एरिया को हम multiply करेंगे 0.23 0.23 जो एरिया आ रहे है ना 48.78 इंटु 0.23 0.23 क्योंकि 9 इच का वाल है तो 230 mm होगा पर मीटर में लिखना है तो 0.23 answer आएगा 11.22 cubic meter हमें एक चीज़ याद रखना है वन cubic meter of the brick work requires 500 brick अगर एक cubic meter का करकर आपको ब्रिक वर करना है तो मुझे 500 brick चाहिए देफर number of bricks required विल भी कितना मेरा कितना amount करना है 11.22 cubic meter करना है 11.22 into 500 करेंगे तो 5610 number of a brick is required next हमें number of bricks मिल गया है अगर मुझे 48.78 square meter का मुझे area of the brick work करना है तो मुझे 5610 number of bricks is required फिर हम मुझे कितना mortar का quantity चाहिए देफर volume of one brick जो हम normal brick जो हम use करेंगे 190 by 90 by 90 volume of one brick कितना आएगा 0.19 into 0.09 into 0.09 करो इसका answer आएगा 0.001539 cubic meter volume of brick with mortar अगर इसमें mortar को add करेंगे तो कितना हो जागा 10-10 mm आपको जोड़ना है मतलब 0.2 into 0.1 into 0.1 समझ में आ रहा है hope 0.9 plus 0.1 करो 0.09 plus 0.1 0.09 plus 0.09 plus 0.1 करेंगे तब volume of a brick with mortar अगर इसमें सिमेंट mortar जोड़ोगे तो अब इसका होगा 0.2 into 0.1 into 0.1 अब इसका volume निकालो इसका अगर तीनों को multiply करोगे तो हो जाएगा 0.002 cubic meter देफो volume of mortar for one brick will be अगर एक ब्रिक में कितना mortar चाहिए तो हमें क्या करने volume of brick with mortar minus volume of one brick करने देफो volume of brick with mortar minus volume of one brick करेंगे तो हमें volume of mortar मिलेगा एक ब्रिक में the volume of brick with mortar कितना है 0.002 minus volume of one brick कितना है 0.001539 इसको करो answer कितना मिलेगा आमको answer मिलेगा 0.000461 cubic meter देफो volume of mortar for one brick is equal to 0.000461 cubic meter देफो volume of mortar for 5610 brick अभी हमने जो निकाला है न यह वाला the one what we have found now the one what we have found that is volume of mortar for one brick हमने जो निकाला एक single brick के लिए निकाला न हमारे पस कितना brick 5610 brick है तो उसके लिए हमें क्या करने यह जो answer आ रहे है इस answer को multiply करेंगे 5610 देफो volume of mortar for 5610 brick will be 5610 into 0.000461 the volume of mortar required 2.59 cubic meter of the motor is required हमें इतना mortar चाहिए अगर मुझे 5610 bricks का मुझे करना है तो अगर मोटा तो मिलगा इसमें सिमेंट कितना लगेगा सैंड कितना लगेगा उसके लिए फिर से आपको इस तरह से calculation करने मान लॉप one is to four का आप मैसेंट्री वॉल्ल बना रहे है वन इस टुफोर का तो क्वाइन फैक्टर होता है यह वन पोइंट टुफोर में सिमेंट्री ना हम सिमेंट का निकाल रहे है तो हमें करना है और इसको हम डिवायट करेंगे 55 क्यों करेंगे किए वन प्लस फौर इस फाइज फाइज तो इसलिए अगर यहां पर ओन इस्टू सिक्स होता तो 6 प्लस वंस जैसे माननो बवन इस्टू 4 है 4 4 प्लस 1 क्या फाई इसले हम ने इसको डिवाइड ऑइफ किया अगर माननों आपको यहां पर रेश्यों वन इस्टू 6 दिया जाता वन फिस्टू 6 तो आप क्या करते हैं डिवाइड वाइड कितना करते हैं यहां पर 7 क्योंकि 6 प्लस 1 7 होगा हम यहां पर 7 करते हैं तो इसलिए हमने इस तरह से इंटू 29 किया है यह सारे चीज आप सीखो के क्योंटिटेश्न के क्लास में आपको बस ओरल समझा रहा हूं तो इंटू 29 करेंगे तो आपको 20 सिमेंट बैक चाहिए तो फिर सांड कितना चाहिए सेम कैलकुलेशन आपको सेम कैलकुलेशन रखना है जहां पर आपने वन लिखा है ना वहां पर आपको फोर करने क्योंकि इस सेंड और का क्यों but a nida का क्यूबिक सुस्क्या क्यों फिर पानी पानी क्या करेंगे डायरेक्टिद आप पानी की लिए क्या करना जो भी आप का सिमेंट का भाग आंसर आया तो एक सिमेंट में मैं हमें 17.6 लीटर का पानी छी एक सिंगल सिमेंट में हमें 13. 17.3L लिटर फिरेज़ रिट आपश्तराइब करने कभण हमें इक्ष्ट्रेक्ट यoming कितना चाहीं सांट कितना चैए पानी ao तो मैंने यहां पर लिखा 560 सिमेंट कितना चाहिए 20 संद कितना चाहिए आपको 97.30 q. ft पानी कितना चाहिए 347 लिटर से 347 लीटर अब रेट आपको डिपेंड करेगा market की उपर अब अपने एरिया में ब्रिक का रेट 8 रुपए है तो मैंने 8 रुपए लगा दिया मान दो आपके एरिया में ब्रिक का रेट कुछ 10 रुपए है तो आप यहां पे 10 रुपए लगा होगे सिमेंट का रेट अभी 350 चल रहा है अगर 370-380 है तो यहां पे रुपए अब तीन को मल्टिप्लाइ करना 56108 20 इन्टो 350 97 42 347 इन्टो ट्री टोटल आयेगा 56,995 लेट ऐसे 57,000 रुपए अगर आपको 48.78 स्क्वार मीटर का अगर आपको ब्रिक बनाना है यह से फॉर एक्जाम्पल इस रूम का अगर आपको ब्रिक वर्क बनाना है इस रू इन्वेस्ट करने 57,000 रुपिस रिक्वाइड तो इस तरह से हमें कॉंटिटी एस्टिमेशन भी करना है जैसे मैंने समझाए यह सारे चीज़ करेगा कॉंटिटी एस्टिमेटर है आपको इसको करने के ज़रुवत नहीं है बाट एनियो इस अल्वेस गूर्ड यूल लर्न इस तरह से अब देखो यूशल हम क्या करते हर बार मिस्टर से मैनुल के रखेंगे जैसे जो भी परिमिटर आपको वहां पर मिला था उसको हम यहां पर इन्पूट करेंगे परिमिटर को फर एक्जांपल परिमिटर हमें मिला था 24.7 तो इस तरह से मैं इन्पूट किया हां पर हम उसी को करेंगे एक मिनिट परिमिटर कितना मिला था हमें वी गौट परिमिटर आफ 24.92 24.92 ठीक है फिराइड कितना था तीन मिटर रिता ओके नेक्स्ट इस एडिस्टिनल एरिया बॉलिम और रिक फार इसका मिन रिकेशन लगादेंगे कि कितना लगेगा एरिया फॉल आफ्टा डिटक्शन 48.78 48.78 48. चलो ठीक है 48.78 में डारेकली लगा दी यहां पे तो आप देख सकते हैं वॉल्म ऑफ ब्रिक वर्क डारेकली आगाई 11.22 जो अपने मैनियल केल्कुरेशन में 11.22 तब ब्रिक हमें चाहिए था 5610 तो आप यहां पे भी देख सकते हो ब्रिक हमें 5610 आगया वॉल्म ऑफ सिमेंट मोटर 2.59 चाहिए था तो हमें कितना मिला 2.59 नहीं मिला है हमें वॉल्म फे या 2.5 तो इस तरह से हमने इस तरह से एक्सिल शिट बन मान लो कल आपको रिचियों वनिस प्वाइब करेंगे बेस्ट तक यहांपर यहाँ चीज्च हो गाए 58 सब्सक्राइब करना है वाल्यम ऑफ ब्रिक्वर्क 11.22 ब्रिक्वर्क के अगर मालो आपका थिकनेश 230 नहीं है मालो उन्होंने थिकनेश रिया 0.2 तो आप यहां पर 0.2 लगाओ सब्सक्राइब करना है मालो बस 2.5 मिटर का हाइट आपको ब्रिक्वर्क करना है चोलो 2.5 कर देना तो बेस्ट आट इस तरह से आपको हर एक चीज़ आपको करना है and that is how your excel sheet is going to work yeah so I hope so we'll see you back in the next lecture thank you